Welcome to the channel Reviews XP Reviews शुरू करने से पहले हम आपको बता दें कि अगर आप किसी भी ट्रेक्टर की कोई भी जानकारी चाहते हैं या किसी और ट्रेक्टर का रिव्यू देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके हमें बताएं और किसी भी ट्रैक्टर के प्राइस, फीचर्स या पूरी डिटेल्स जानना चाते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिएगे हमारे वेबसाइट के लिंक पर जाकर देख सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा रिव्यू किसान बाइयन राम राम साथ मैं बालाजी टेक्टर से फोनकुमार छिंपा यह मारा पचाच 36 टेक्टर है शती सोस्पाव टेक्टर है इसका सबसे बढ़ियां यह फाइवर की जोव है उसके एकान यह बहुत मजबूत है सबसेक्टर की दोफाभियू होता है उयद कि जली हो जाती है और एक मिह फ्रegis और शोटा मिह कहते हैं। इसके बजाए यह सबसे बेटर है जिसे एंजिन की सम्ताब जादा रेती है एंजिन खराब नहीं होता और सेकिंड सिस्टम इसमें कुलिंग सिस्टम दिया हुआ है जो एक्टोमेंटिक टेता है और अपने पास रहें तो अपने समाल सुर्ग शेता है कोई अपने टेक्टर साथ बेंटर की साथ शेट शाट नहीं कर सकता और दूसरा इसका है इस सीट है जैसे इसकी पूर्व गाड़ी की तरह है जैसे गाड़ियों में सीट होती है इसी फरकारिक की सीट बनी हुई है प्रोपर और आगे भी होती है पीछे भी सोड़ होती है और इसके जो ब्रेक है जो जए से गाडियों में ब्रेक लगाते हैं वज़ादा अपने ब्रेक लगाते हैं और इसी तरह एक तरह इसे ब्रेक काम करते हैं और उनकी oil brake होने एकार्ण यह जल्दी से जल्दी तूटते भी नहीं है और लंबे टाइम तक ब्रेक काम करते हैं तियरत से 28 के पीछे वाली टाहर है और 6-16 के आगया वाले टाहर है और पीछे इसके लिफ्त की समता अब अपने बात करते हैं भायों लिफ्त के बारे में जो सबसे काम्या और सबसे मजबूत चीज यह इंदर यह लिफ्त को ट्रेक्टर के मकावले ज्यादा उपर अफडाव जिसके एक्सान बाई जैसे खेत में अपने कल्टी बगारा यूज करते हैं तो अपने कल्टी लगबग कहीं सिलिप करता है तो नीचे कल्टी उसको फस जाए तो खोल के निकालना पड़ता है लेकिन जोंडियर में ऐसा नहीं है जो अंडियर की एक्स्टा लिफ्ट के लिफ्ट के कांड वह अटमेटिक उठा लेगा उसको और दूसरी इसकी तंकी है जो पीछे दी हुई है लोगों को लिए लोग बोलते हैं कि इसके कांड पीछे दे रखी गलत है पिछे कि दिखाई नहीं देता इसमें यह सिस्टम है ज तक दीजल टेंक जल्दी खराब होता है यहां तक ब्रॉप वड़ता है तो तक जाने हो जाता है तो इसको अच्छा और प्योड यह हमारा डिशेल मीटर है जैसे गाड़ियों में में चाल दीज्टी से होता है से और आप देख तकते हूं वेस्टेम और टेक्ट भॉंग त कितने डीजल है किसी रखने कितने आर्पिया में ये हमारा पाउस्टेरिंग है और महेंद्रा वंगरे टेक्टों में क्या होता है कि एक लिटर योग वाई बार-बार चेंज हो जाता है तो यह वाई टेरिंग से लिए वेखर जाती है जो इन यह पीछ दिसे ग्राइट अपन होता है जिससे अपने लिफ्ट उठाते हैं उसी विल से अपना पार स्टेरिंग चलता है 36 जितना राउंड होता है जैसे घूमेगा तो वह आपिस आएगा तब थंडा मिलेगा इनको जिसके कारण हमारा पार सिस्टम सबसे ज्यादा चलता और कभी लीक नहीं होता जोंडिया अब जैक्टर के अंदर बोल जैट लगे होते हैं जैसे कि नीचे मोटर लगे हुए एक पंप लगा हुए वह उइल को उठाता है और जैट है वह पिश्टन और स्लीव को फरसर करते हैं कि कितना ओल इनको मिलना चाहिए प्रोपर लिजे और ट्रेक्टर क्याता है कि मेहंद रही पर चलो पूछी कहीं जिए ख्लो जब तो इसमें थोड़ा सा भी और तो ट्रेक्टर सीजनी होगा वह उपानी उसमें फ्रोफसर करेकते रहेगे प्रोपर ओल जैट है वह या तो हाईजाद में यूज होता है और या जोंडियर ट्रेक्टर में यूज होता है यह इसक और यह पूरा टjenर बगीड नहीं है। यूती हूं बगिर से हुग है। जी किसान भाई बोलते हैं कि लौय से लौय टर्फटल है तो कभी लीख नहीं होता है। और मजबूति के एकारण इसका वीषय है यह कि कोई पूरे ट्रेक्टर में पेकिंग नहीं है जोंडिय ट्रेक्टर की वारंटी पांच साल जोंडिय दे रहा है सब्सक्राइब को पहले इसकी वारंटी तीन साल थी हमारे ट्रेक्टर में विश्वास है इतना कोफिडेंस है हम इस ट्रेक्टर की पांच साल की वारंटी देते हैं कवी टेक्टर में कोई फी चीज की कमी हो। उसके हंक प्रोप्रदी स्वी टोइथेय करवा है कि वरणिश्प्य आंगे कि पीछह तक पूरे ट्रेक्टर जॉंड एर्परहे सबसे बेस्ट और चीज है इसके मुकाबले में आल इंडिया में 3600 पावर का कोई टेक्टर मुकाबले में नहीं है ना किसी कंपनी ने आज तक बनाया है इसके पावर फुल के अंदर Fuse XP के सभी दर्सकों का पुचाच शत्य में इंट्रेश्ट दिखाया है उसके लिए धन्यवाद और सभी किसान भायन है राम राम साथ